देखिए, Manu Bhaker के साथ जो हुआ आज काफी अनफॉर्चुनेट था। बहुत ही पोटेंशियल मेडल विनिंग कैंडिडेट थी ये इंडिया की तरफ से 10 मीटर पिस्टल फायरिंग में। हुआ क्या है, देखिए मैं आपको समझाता हूं। पिस्टल फायरिंग कंपटीशन में 75 मिनट्स में 60 शॉट्स मारने होते हैं, 75 मिनट्स 60 शॉट्स मारने होते हैं। मतलब आपको एक शॉट मारने के लिए 1 मिनट 25 सेकंड दिए जाते हैं, मतलब 1.25 मिनट, तो आप कह लो 1 मिनट 15 सेकंड दिए जाते हैं। अब देखिए आसान नहीं होता ये शॉट्स मारना। सामने बोर्ड होता है, उस बोर्ड में 10 सर्कल्स होते हैं और सबसे अंदर वाले सर्कल के अंदर निशाना मारोगे नंबर ज्यादा मिलेंगे। अब उस नंबरिंग में नहीं घुसते हैं, तो निशाना साधने में समय लगता है। ओके, पिस्टल से निशाना साधने में समय लगता है। तो ओवरऑल इसीलिए ओलंपिक्स में एक निशाना मारने के लिए कम से कम 1 मिनट 15 सेकंड दिया जाता है। तो टोटल 60 निशाने मारने होते हैं और ओवरऑल आपको 75 मिनट का टाइम दिया जाता है। और जो शुरुआत हुई थी यहाँ पे Manu Bhaker की, वो शुरुआत बड़ी जबरदस्त थी। पहले 20 मिनट में इन्होंने 16 शॉट्स मारे थे और 156 नंबर स्कोर किए थे। अब 156 अच्छे बुरे मैं आपको इस रिस्पेक्ट बता दूं कि हाईएस्ट नंबर जो आप एक शॉट में ले सकते हो वो होते हैं 10। पहले क्वालिफिकेशन राउंड में, बाद में नंबर बढ़ जाते हैं, वो एग्जैक्ट टेक्निकल मतलब एग्जैक्ट कैलकुलेशन में जाने की जरूरत नहीं है। तो पहले क्वालिफिकेशन राउंड में, और ये क्वालिफिकेशन राउंड था, इसमें बेस्ट 8 लोगों को आगे जाना था, ठीक है। तो अगर इस क्वालिफिकेशन राउंड में क्लियर हो जाती Manu Bhaker तो आगे वो मेन मेडल के लिए कॉम्पीट करती। लेकिन इसमें शुरुआत के जो 16 राउंड मारे यहाँ पे Manu Bhaker ने, उसमें 156 स्कोर किया। अभी 16 इंटू दस एक सौ साठ होता है और 156 मतलब अपने आप में बहुत अच्छे यहाँ आप कह सकते हो कि यहाँ पे शॉट्स ले रही थी Manu Bhaker. लेकिन 20 मिनट बाद एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट होता है, इनकी पिस्टल में कुछ प्रॉब्लम आ जाती है। अब जैसे इनकी पिस्टल में प्रॉब्लम आई, तुरंत ये रौनक पंडित के पास दौड़ के गई। रौनक पंडित इनके कोच हैं। अब सुबह से सोशल मीडिया पे रौनक पंडित को एक्चुअली में बहुत सुनाया जा रहा है। तो शुरू में तो किसी को समझ में नहीं आया कि एक्चुअली में हुआ क्या। सबको लगा कि एक इलेक्ट्रॉनिक ट्रिगर माल फंक्शन हुआ है। देखिए इन पिस्टल्स में इलेक्ट्रॉनिक ट्रिगर माल फंक्शन काफी कॉमन होता है। बाद में पता चला कि उस पिस्टल का कॉकिंग लीवर ही टूट गया है। तो बात यह है कि इतने बड़े कंपटीशन में क्या कोई दूसरी पिस्टल नहीं थी? जी हाँ, दूसरी पिस्टल थी, बट उस दूसरी पिस्टल को रजिस्टर कराने की जरूरत होती है। नॉर्मल कर जो एथलीट होते हैं वो एक ही पिस्टल पे प्रैक्टिस करते हैं और उसी पिस्टल से अपना फाइनल गेम लड़ते हैं। क्योंकि आप प्रैक्टिस किसी और पिस्टल पे करो और फाइनल गेम किसी और पे जाके लड़ो तो वो मजा सा नहीं आता है। तो जो दूसरी पिस्टल थी उसको रजिस्टर कराना जरूरी था। वो रजिस्टर थी या रजिस्टर नहीं थी वो पता नहीं, बट हर एथलीट के पास एक स्पेयर पिस्टल होती है। लेकिन जब उसकी पिस्टल खराब हो जाती है तो पहले वो अपने कोच को दिखाती है और उसके साथ फिर ज्यूरी मेंबर्स के पास जाती है। वो ज्यूरी मेंबर्स वहीं बैठे रहते हैं देखने के लिए कि जो लोग भी यहाँ पे कंपटीशन में खेल रहे हैं वो पिस्टल के साथ कुछ उल्टा सीधा ना करें। तो ज्यूरी मेंबर को जब समझ में आया कि हाँ भाई पिस्टल में कुछ प्रॉब्लम है, तो पिस्टल बनवाने के लिए भेजा गया। पिस्टल बन के आई, इस टाइम पीरियड में Manu Bhaker के 20 मिनट खराब हो चुके थे, 20 से 19 मिनट। अब समझिए पहले 16 शॉट्स, टोटल 60 शॉट्स लेने Manu Bhaker को, पहले 16 शॉट्स में 20 मिनट लिए Manu Bhaker ने, उसके बाद 19 से 20 मिनट पिस्टल बनाने में लग गया, तो कितना समय बीत गया, 39 टू 40 मिनट्स बीत गए हैं। टाइम कितना है टोटल, 75 मिनट्स। तो अब 35 से 36 मिनट बचे हैं और इन 35 से 36 मिनट में Manu Bhaker को कितने शॉट्स लेने हैं, 44 शॉट्स लेने हैं, क्योंकि टोटल गेम 60 शॉट्स का है। हाँ, Manu Bhaker की पिस्टल खराब हो रही है, इसके लिए इनके लिए गेम नहीं रुकेगा, ये बात बिल्कुल क्लियर है। आपकी किस्मत खराब है तो वही बात होगी ना कि ओलंपिक का मेडल जीतना है तो किस्मत भी अच्छी होनी चाहिए, किस्मत खराब है तो खुद निपटो। तो अब केवल 35 से 36 मिनट बचे थे Manu Bhaker के पास और इनको शॉट्स कितने लेने थे, शॉट्स लेने थे 44। मतलब अब पर शॉट Manu Bhaker के पास केवल 0.82 सेकेंड्स थे और यहां पे सारी चीजें गड़बड़ हो गई। देखिए शॉट में निशाना लगाना पड़ता है और प्रेशर में अच्छी अच्छी चीजों की हालत खराब हो जाती है। आप भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम देते हो तो प्रेशर में मैथ के सवाल गलत हो जाते हैं, सेम गोज here. ये तो ओलंपिक्स हो रहा है, ओलंपिक का क्वालिफिकेशन है, 4 साल में एक बार आता है। आप सोच ही सकते हैं कि उन्नीस साल की लड़की के दिमाग पे कितना प्रेशर होगा। उसके बाद भी जबरदस्त तरीके से इन्होंने कमबैक किया, इसने अपने सारे शॉट्स लिए, मतलब सोचिए 44 शॉट 36 मिनट्स में मार दिया, उसके पास कोई ऑप्शन नहीं था, तुरंत एक शॉट लिया, उसके बाद जल्दी ही दूसरा शॉट लिया, ज्यादा गैप इसने लिया नहीं। बट उसमें क्या हुआ कि एंड टाइम पे प्रेशर दिमाग पे हावी हो गया, आखिरी वाला शॉट अगर परफेक्ट 10 मार देती तो क्वालिफाई कर जाती, लेकिन 8 ही मार पाई। तो इस रिस्पेक्ट में अब देखिए Manu Bhaker की तो यहाँ पे कोई गलती है नहीं। अब इनकी पिस्टल ही जाम हो गई तो क्या कर सकते हैं, अब कह सकते हो कि आप इनकी किस्मत खराब थी, गलती तो इनकी कोई नहीं थी, तो गलती थी किसकी? तो ओवरऑल पिस्टल यहाँ पे खराब हुई। अभी पिस्टल खराब हुई तो पिस्टल खराब होने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके ऊपर डाली जाएगी? अब देखिए पिस्टल्स तो अपने एथलीट्स लेके चलते हैं, तो ट्रेवलिंग, अब देखिए इंडिया से पिस्टल गई होगी वहां पे, वहां पे फिर ओलंपिक चेकर्स ने उस पिस्टल को चेक किया होगा। तो अब जब पिस्टल फाइनली आप कंपटीशन में लेके जा रहे होते हो तो उस पिस्टल का हर स्क्रू, हर कोना चेक किया जाता है, ऑब्वियसली बात है चेक किया ही गया होगा। अब कई बार क्या होता है कि जो बिल्कुल प्रोफेशनल तरीके से खेले जाते हैं वहां पे पिस्टल बनाने वाले भी साथ में जाते हैं टीम के साथ, बट इंडियन टीम के साथ पिस्टल बनाने वाले इस टाइप के मैकेनिक टाइप के लोग नहीं जाते हैं। तो ओवरऑल पूरी की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके ऊपर आ जाती है? रौनक पंडित के ऊपर आ जाती है, जो कि इनके कोच हैं। तो सोशल मीडिया पे इस समय पे रौनक पंडित को काफी गालियां पड़ रही हैं। तो रौनक पंडित को डिफेंड कर रही है हीना सिद्धू। हीना सिद्धू भी एक ओलंपियन रह चुकी हैं, फॉर्मर वर्ल्ड चैंपियन रह चुकी हैं, पिस्टल शूटर हैं। तो इनका ये बोलना है कि भाई मेरे हस्बैंड के ऊपर आप इतना गरिया रहे हो, ये बिल्कुल भी सही नहीं है। इलेक्ट्रॉनिक ट्रिगर माल फंक्शन तो कॉमन है, बट कॉकिंग लीवर का टूट जाना ये अपने आप में बहुत आश्चर्यचकित बात है। यहाँ पे कॉकिंग लीवर ही टूट गया आपका Manu Bhaker की पिस्टल का, तो आप या तो इसमें कोई बहुत बड़ी टेक्निकल फॉल्ट हुई है या इसमें इनकी किस्मत बहुत ही ज्यादा खराब हुई है।
ठीक है, तो इसके लिए Manu Bhaker का डिफेंस कर रही है यहाँ पे हीना सिद्धू। हालांकि बहुत सारे लोग ऑब्वियस ही बात है यहाँ पे उनको गालियां भी दे रहे हैं। मन यहाँ पे Manu Bhaker की कोई गलती नहीं है और रौनक पंडित की भी कोई गलती नहीं होगी। अब देखिए पिस्टल टूट गई, उसका कॉकिंग लीवर ही टूट गया, तो उसको बदलने में समय लग गया। अब कॉकिंग लीवर क्यों टूटा ये अपने आप में बहुत बड़ा सवाल। अब देखते हैं कब तक इसका जवाब निकल के आता है, एडमिनिस्ट्रेशन इसके ऊपर क्या इंक्वायरी करता है। बट अपने आप में बहुत अनफॉर्चुनेट चीज है, because Manu Bhaker was a very potential candidate for bringing a medal to India, but अभी के लिए अनफॉर्चुनेटली ये नहीं हो पाया। तो ये था छोटा सा आप कह सकते हो न्यूज का वो। एक्चुअली में यहाँ पे देखिए इस पर्टिकुलर इवेंट से आप क्या सीखते हो, इस पर्टिकुलर इवेंट से आप ये सीखते हो कि डेफिनेटली भले आपकी कितनी भी अच्छी तैयारी हो, कभी-कभी क्या होता है कि आप बिल्कुल प्रिपेयर्ड हो चीज के लिए, बहुत सही डायरेक्शन में जा रहे हो, लेकिन कुछ ऐसा अनफॉर्चुनेट हो जाएगा जो बिल्कुल आपके कंट्रोल में नहीं होगा, लेकिन फिर भी वो चीजों को गलत कर ले जाएगा। बट इसका मतलब this is not the end of the journey. हो सकता है Manu Bhaker आगे आने वाले समय में कितने गोल्ड मेडल्स, कितने वर्ल्ड चैंपियनशिप्स जीते इंडिया के लिए, हम कुछ कह नहीं सकते। तो इससे हमको एक प्रकार का इंस्पिरेशन लेना चाहिए। डेफिनेटली इस समय पे Manu Bhaker थोड़ा सा डाउन फील कर रही होंगी, बट डाउन फील करने वाली कोई बात नहीं, जो कि यहाँ पे जो कुछ भी हुआ है वो उनकी गलती नहीं थी। और क्या होता है कि something sometimes these type of events brings the best out of you. तो आगे हो सकता है कि Manu Bhaker अपनी तैयारी इस प्रकार से करें कि इस प्रकार के इवेंट्स के लिए भी वो तैयार रहें, इसके टाइम को भी वो कंसीडर करके चलें। <laughs> आप समझ ही सकते हो कि अब इनके दिमाग में क्या चल रहा होगा। तो ये छोटा सा एनालिसिस था इस इवेंट का, अनफॉर्चुनेट इवेंट है, बट हो गया तो हो गया, आप क्या कर सकते हैं। Thank you for watching friends, have a great day.